Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो बुधवार का दिन है और सुबह के नौ, सवा नौ का टाइम हो रहा है। तो मैं बस यहाँ पे लग गई हूँ किचन की सफाई में। सुबह का खाना पीना सब कुछ हो चुका है और हम दोनों लोग का मतलब मेरा और तन्मय का खाना रहता है। हम दोनों लोग दोपहर में खाना खाते हैं। जैसे तन्मय का कोचिंग रहता है तब भी और नहीं रहता है तब भी हम दोनों लोगों का जो है दोपहर में ही होता है, क्योंकि हम सुबह ना कुछ न कुछ नाश्ता कर ही लेते हैं। बाकी पापा सुबह नाश्ता करते नहीं हैं तो उनको सुबह चाहिए होता है और इनको जाना होता है तो ये भी सुबह ही खा लेते हैं। तो दो लोगों का सुबह खाना होता है, दो लोगों का जो है दोपहर में होता है। तो बस खाना पीना होने के बाद किचन की सफाई कर ले रही हूँ। और कल मैं आई हूँ मायके से वापस दो तीन दिन के बाद। मतलब शादी तो बीस को ही थी, लेकिन मैं एक दो दिन एक्स्ट्रा रुक गई क्योंकि तबीयत सही नहीं थी, तो सोचा थोड़ा सा रेस्ट कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पे रेस्ट करना तो मुश्किल है और वहाँ पे रहता है ना मायके में तो आराम मिल ही जाता है जो है। तो वही सोच के मैंने ना एक दो दिन मतलब सोचा कि नहीं एक दो दिन बाद ही जाऊँगी। तो बस वही मंगलवार के दिन रात को आई। तो रात को आने के बाद जो है कोई काम वगैरह तो नहीं किया, सिर्फ किचन को जो है साफ़ कर दिया। तो किचन बहुत ज़्यादा गंदा भी नहीं हुआ था, क्योंकि ना यहाँ पे भी मतलब सब लोग शादियों में ही जा रहे थे। बीस से कंटिन्यू शादी मतलब चल रही थी, शादियों में जाना जो है बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, मतलब ऐसे लगातार शादियाँ अभी तक। जैसे कल मैं आई ना तो कल भी पापा और तन्मय दोनों लोग शादी में गए। मेरा और इनका खाना था तो मैं वही खाना बना और उसके बाद मैंने किचन वगैरह क्लीन कर लिया, क्योंकि सुबह जो है मतलब और घर पूरा साफ़ रहे या ना रहे लेकिन किचन को साफ़ करना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि किचन एक टाइम के लिए भी ऐसा नहीं हो सकता ना कि हम किचन में काम नहीं करें। मतलब किचन में खाना बनाना है तो किचन को साफ़ रखना ज़रूरी है। तो बस किचन को साफ़ रात को भी कुछ कर लिया था और जो डेली रूटीन में होता है वो अभी मैंने सुबह कर लिया। तो अभी किचन एकदम साफ़ हो गया। थोड़े बहुत सामान फैले हुए थे तो उनको मैंने रात में ही समेट लिया था और कुछ सुबह जो है खाना बनाने से पहले या खाना बनाते टाइम जैसे बीच बीच में समेटती जा रही थी। और कपड़े भी डाल दिए थे मैंने मशीन में, क्योंकि कपड़े भी बहुत ज़्यादा हो रखे हैं। मतलब अगर दो तीन दिन के लिए घर से कहीं बाहर चले जाओ ना तो मतलब घर की हालत ऐसी हो जाती है ना कि आने के बाद ये लगता है ना कि कहीं जाओ ही मत। मतलब आने के बाद इतना काम और जितना आराम हम किए रहते हैं ना सब मतलब ख़त्म हो जाता है और काम एक दिन में पूरा हो भी नहीं पाता। अब जितना काम छूटा हुआ है ना सब निपटाने में जो है दो से तीन दिन लग जाएंगे।
तो कपड़े भी बहुत सारे हैं, तो धीरे धीरे अब साफ़ करूँगी मैं, जैसे जैसे जो जो ज़रूरी हैं, जो मशीन में डालने हैं उनको तो डाल दिया था, जो हाथ से करने हैं वो अभी बाद में जैसे नहाते टाइम करूँगी या फिर शाम को, ऐसे भी। और फैलाने की भी जगह नीचे तो यहाँ पे नहीं है, और ऊपर ना कपड़े आजकल डालती नहीं हूँ, किसी किसी दिन डाल देती हूँ, जिस दिन सुबह ही डालना होता है या शाम को, नहीं तो यहीं पे डालती हूँ, कुछ ही देर में कपड़े सूख जाते हैं। तो ये भी ना थोड़ी देर में सूख जाएंगे, उसके बाद नहाते टाइम जो साफ़ करूँगी उसको फिर से यहाँ पे डाल दूँगी। तो बस कपड़े डालने के बाद आ गई हूँ इस रूम में। तो यहाँ पे मेरा जो है ये बैग वगैरह सब कुछ ऐसे ही रखा हुआ है, तो इन सबको समेट ले रही हूँ। अभी जो है आ, सारी चीज़ें जो है आ, सेट तो नहीं करूँगी, ले जाके अभी मतलब सब कुछ अलग-अलग कर दे रही हूँ, जो धोने वाले हैं उनको निकाल दूँगी, बाकी सब ले जाके उस रूम में रख दूँगी। ऐसे ही ये काम भी धीरे-धीरे ही होगा, क्योंकि साड़ियाँ वगैरह हैं तो इनको कैसे कहाँ रखना है आ, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। और अभी ना धूप भी इतनी ज़्यादा हो रही है कि दोपहर में इस टाइम पे मतलब अगर ये काम शुरू कर दूँगी तो पूरा दोपहर निकल जाएगा और मतलब बिल बहुत ज़्यादा थकान हो जाएगी। तो अभी तो फ़िलहाल उस वाले रूम में ले जा के रख दे रही हूँ, क्योंकि इधर का पूरा घर गंदा हो रखा है, इतना ज़्यादा गंदगी हो रखी है ना कि क्या ही बताऊँ। मतलब रात को ही मुझे हो रहा था कि बस किसी तरह झाड़ू लगा देती हूँ, मतलब अगर टाइम रहा होता, थोड़ा सा पहले आ गई होती ना तो झाड़ू पोछा कल रात को ही मैंने मतलब शाम को कर दी होती, लेकिन आने में काफ़ी लेट हो गया। तो फिर वही है कि शाम के बाद जो है झाड़ू वगैरह लगाए नहीं जाते हैं, तो मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। तो अभी जो है आ, बैग वगैरह ये सब सामान जो है बाद में सेट करूँगी। यहाँ पे जो कुछ मेकअप का क्रीम वगैरह थे कुछ जो मैं ले गई थी, इन सबको जो है जगह जगह रख दे रही हूँ। जितना काम देखिए हो जाता है ना उतना अच्छा रहता है, जो हम छोड़ देते हैं ना तो फिर ऐसा भी हो जाता है कि मतलब लेट पे लेट होते जाता है। तो ये सारी चीज़ें तो मैंने सेट कर दी, क्योंकि क्रीम वगैरह जो है ना यहाँ पे भी मतलब बॉडी लोशन बहुत सारी चीज़ें जो रेगुलर यूज में इस्तेमाल होती हैं उनको भी मैं ले गई थी। तो अगर वो पड़ी रहती ना तो डेली उनको खोजना पड़ता। तो इन सबको मैंने सेट कर दिया ये सारी चीज़ें। और यहाँ पे ये बेडशीट वगैरह भी हटा ले रही हूँ कि सारे गंदे हो गए हैं। वैसे गंदे हो भी गए थे, मैं जब थी तभी गंदे हो गए थे, लेकिन मैंने ये सोच के ही नहीं हटाया कि आऊँगी तो मुझे फिर से दोबारा साफ़ करने ही हैं।
नहीं रहने पे तो बेड वगैरह की हालत और ख़राब हो जाती है, तो यही सोच के नहीं साफ़ कर किया था। और टाइम भी बहुत कम था, वही नवरात्रि बीता, एक आध दिन थोड़ा सा रेस्ट मिला, उसके बाद जाना हुआ, फिर जाने की भी तैयारी करनी पड़ी। तो मतलब ना समय इतना ज़्यादा भागा दौड़ी इस बार हुई है नवरात्रि से ना कि मैं क्या बताऊँ। और उसी में ना मुझे इतनी ज़्यादा थकान हरारत बीच में हो गई कि मतलब शादी में मैं गई लेकिन मेरी तबीयत जो है ना यहीं से गड़बड़ हो गई थी। तो बस बेडशीट हटा लिया है और ले जाके उसको भी मशीन में डाल दिया कि वो भी मतलब साफ़ हो जाएगा जो है। तो डालना होगा तो अभी दोपहर में डाल दूँगी, नहीं तो कपड़े डालने का काम शाम को भी तीन चार बजे जैसे डाल दूँगी, तब भी सूख जाएगा। छत पे ना धूप ज़्यादा लगती है और मेरा बाथरूम उधर है ना, तो इस वजह से मुझे काम करने में थोड़ा सा दोपहर में ना बाहर वाले काम करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। और अंदर रहता ना तो मैं सारा धुलाई वगैरह सब कुछ ये अंदर के अंदर मैं कर लेती, पूरे दोपहर में भी करती तो कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन अभी ग्यारह बजे के बाद ना छत पे जाने में दिक्कत हो रही है और ये धूप ना इतना ज़्यादा नुकसान सबको कर रहा है, इतना ज़्यादा मतलब सब लोग बीमार हो रहे हैं ना। मैं तो मतलब थकान की वजह से मेरी तबीयत ख़राब हुई थी, लेकिन बाकी और लोग भी ना मैं देख रही हूँ, जैसे मैं वहाँ भी गई थी और यहाँ पे भी सुन रही हूँ कि सबकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। धूप की वजह से, गर्मी की वजह से लोग बाहर जाके धूप में आने के बाद तुरंत पानी वगैरह पी रहे हैं ना, तो ये सब सारी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा नुकसान कर रही हैं। तो थोड़ा सा मतलब ध्यान देना और थोड़ा सा मतलब सावधानी बरतना ज़रूरी है। धूप वगैरह में कम निकलें तो ही अच्छा है। ज़रूरी जिसको है, जिसको काम करना है उसको तो जाना ही है, निकलना ही है, लेकिन पूरा मतलब कवर वगैरह करके और जिसको ज़रूरी नहीं है वो लोग घर में ही रहें तो अच्छा है। सुबह शाम हम काम कर सकते हैं। तो बस बेड वगैरह दोनों रूम का सारा कुछ सही किया और अभी यहाँ पे सीढ़ियों से झाड़ू लगाना स्टार्ट किया है। सुबह एक बारी ना मैंने किचन और बरामदा झाड़ दिया था सुबह सुबह ही, क्योंकि बस ये हो रहा था ना कि थोड़ा सा किचन और ये साफ़ रहेगा तो काम करने में सही लगेगा। तो सीढ़ियों से झाड़ू लगाते हुए आ रही हूँ और दोनों सीढ़ियों पे मैंने लगाया क्योंकि दोनों ही बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी। बाहर ना रहर रखा हुआ है, उसका भी काम हो रहा है ना, तो इस वजह से ना गंदगी बहुत ज़्यादा हो रही है। और गेहूँ की कटाई हो रही है तो गेहूँ खेत खलिहानों में ही होती है, लेकिन गांव के अंदर भी ना घरों में धूल बहुत ज़्यादा आती है। जैसे झाड़ू लगाते समय ना धूल वो गेहूँ वाली जो कटाई होती है ना उसी का धूल दिखता है जो है, मिट्टी से ज़्यादा वो वाली धूल दिखाई देती है। तो बस अभी पूरे घर में अच्छे से झाड़ू लगा ले रही हूँ, यहाँ पे पीछे भी। अच्छा, दो दिन के लिए भी अगर हम झाड़ू पोछा घर में नहीं करते हैं ना तो जैसे लगता है कई दिनों से घर मतलब में झाड़ू पोछा हुआ ही नहीं है, कई दिनों से गंदा ही पड़ा है, ऐसा ही बिल्कुल लग रहा था। लग ही नहीं रहा था कि मैं अभी जस्ट शनिवार के दिन मैं यहाँ से गई, तो शनिवार को झाड़ू पोछा करके ही गई थी। संडे, मंडे, ट्यूसडे को रात को वापस में मतलब रात को आई हूँ, तो वही तीन दिन मतलब झाड़ू पोछा कुछ भी नहीं हुआ है। तीन दिन में घर की हालत बिल्कुल ख़राब हो गई। तो बस यहाँ पे पूरे घर में झाड़ू लगाने के बाद बरामदे में भी अच्छे से झाड़ू लगा ले रही हूँ। टेबल का कपड़ा वगैरह सब कुछ हटा दिया है, बेडशीट के साथ उसको भी डाल दिया है धुलने के लिए। और इस पे भी बहुत सारा सामान फैला हुआ था तो उन सबको समेटा, झाड़ा और अभी यहाँ पे पूरे घर में झाड़ू जो है लग चुका है। उधर वाला रूम बाकी रह गया है तो वो अब आज तो नहीं हो पाएगा, धीरे धीरे ही होगा। वही है ना कि अगर तीन चार दिन हम काम छोड़ देते हैं तो उस काम को निपटाने में हमें ना फिर हफ्तों लग जाते हैं, मतलब धीरे धीरे सारा काम निपटाने। ऐसे रूटीन में काम होता रहता है तो सही रहता है, और अगर छोड़ दिए तो फिर लेट लतीफ़ होते जाता है। तो बस झाड़ू लगाने के बाद यहाँ पे डस्टिंग कर ले रही हूँ। तो बस कपड़ा लिया है और उसी से पोंछते जा रही हूँ। कॉलीन वगैरह आज उससे नहीं पोंछूँगी क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा, पूरी सफाई करनी है तो उसमें समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा। मतलब सफाई हो ही रही है, रूम वगैरह झाड़ू लगाने में भी मुझे टाइम ज़्यादा लग गया, ऊपर सीढ़ियों पे भी लगाना पड़ा, नीचे भी मैं गई, पूरा सीढ़ियों से मैंने लगाया। क्योंकि क्या होता है ना कि जैसे मैं पूरे बरामदे में घर में झाड़ू लगा दूँ, सीढ़ियों पे नहीं लगाऊँ ना, तो अभी इस टाइम पे क्या होगा कि सीढ़ियों पे बहुत ज़्यादा धूल है, तो जो जो लोग ऊपर आएंगे ना धूल सारा अंदर आते जाएगा। तो इस वजह से सीढ़ियों पे भी झाड़ू लगाना, पोछा लगाना ज़रूरी हो जाता है गर्मियों में। ठंड में तो इन सबसे थोड़ा सा जान बचा रहता है, लेकिन गर्मी में ना बहुत ज़्यादा सफाई करनी होती है। यहाँ पे टेबल को भी अच्छे से पोंछ लिया है कपड़ा भिगा के, क्योंकि सूखे कपड़े से धूल नहीं ख़त्म हो रहा है, तो कपड़ा भिगा के मैंने टेबल ये बाहर वाला और अंदर वाला भी उसी से पोंछ लिया। अब जो है कॉलीन वाला काम जो है अगले दिन या जैसे जैसे टाइम मिलते जाएगा वैसे वैसे करूँगी। मेन जो ज़रूरी था, पूरा घर गंदा पड़ा था ना, तो इसको साफ़ करना ज़रूरी था। और तबीयत भी मेरी ना, कल मैं आई तो भी मुझे ऐसे ही मतलब हरारत लग ही रहा था, लेकिन गंदगी घर की देख के ना, जैसे होता है ना कि आ, मतलब घर गंदा हो ना तो सारा थकान सब कुछ गायब हो जाता है। फिर ये हुआ ना कि कब मैं लगूं और कब जल्दी से साफ़ करूं। सुबह मैं खाना भी बना रही थी ना, तो ये हो रहा था कि जल्दी से खाना बना के मैं सफाई में लगूं जो है और पूरे घर को जो है साफ़ करूं, तभी जो है सुकून मिलता है। जब पूरा घर साफ़ सुथरा हो जाता है ना, तभी जो है एक मतलब चैन मिलता है कि नहीं हाँ अब हम अपने घर में हैं और पूरा घर जो है साफ़ सुथरा हो चुका है। तो बस पोछा लगाने के बाद यहाँ पे बेसिन को भी साफ़ कर लिया है। ये जो है ऊपर का मिरर रह गया है तो इसको मैं देखती हूँ बाद में ही करूँगी। कोई कपड़ा मतलब अभी ना यहाँ पे कपड़ा भी नहीं, कपड़ा वगैरह भी मैं उसी रूम में डस्टिंग वगैरह के जितने भी कपड़े होते हैं ना सबको धुल के उसी रूम में रखती जाती हूँ, फिर जैसे जैसे ज़रूरत रहती है वैसे ले आती हूँ। तो वही कॉलिन लूँगी और कपड़ा तो इकट्ठे जो है हर जगह को मतलब फर्नीचर, दरवाजे और ड्रेसिंग वगैरह, मिरर सब कुछ पोंछ दूँगी। तो देखिए अभी पूरा घर मैंने साफ़ कर लिया है और अब जाके ना घर थोड़ा सा देखने लायक हुआ है, नहीं तो कल से तो मतलब अपना घर ही इतना अजीब सा लगता है ना कि क्या ही बताऊँ। तो अब जाके थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। मेहनत तो हुई जो है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत हुई, लेकिन साफ़ सुथरा घर देख के ना मन को सुकून भी उतना ही मिलता है। फिर वो मेहनत ना मतलब आ, सफल हो जाती है। ये लगता है कि हाँ मेहनत किया मैंने तो उसका रिज़ल्ट अच्छा मिला जो है, आ, सुकून भी मिलता है, अच्छा भी लगता है जो है। गंदे घर में हम रहते हैं ना तो अपने मन को ही अजीब सा लगता है, और साफ़ सुथरे घर में रहते हैं हम, कैसा भी घर हो लेकिन अगर साफ़ सुथरा रहता है, आसपास की चीज़ें साफ़ रहती हैं ना तो अच्छा लगता है, एक पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। तो यहाँ पे मैट वगैरह जितने थे ना उनको भी मैंने धो लिया, उन पे भी बहुत ज़्यादा धूल लगे हुए थे तो इनको भी मैंने धो लिया। और उसके बाद नहाने चली गई। अभी ये शाम का टाइम है, शाम को जो है वही चाय वगैरह बनाने के बाद का टाइम है। तो कुछ सामान आए थे, नमकीन और बिस्किट है यहाँ पे। आ, ये ओरियो वाला बिस्किट जो है तन्मय के लिए मंगाया है मैंने दूध वगैरह के साथ लेने के लिए। और मूंग दाल नमकीन ना ये अपने लिए मंगाती हूँ, जैसे मुझे आ, ये ब्लड प्रेशर लो की प्रॉब्लम है तो बीच बीच में जैसे सुबह के टाइम ले लेती हूँ चाय वगैरह के साथ तो सही रहता है। तो ये सारी चीज़ें मतलब कुछ कुछ चीज़ें ख़त्म हो गई थी, तो वही नहीं रहने पे तो सामान आता नहीं है, आने के बाद ही जो है हम ही देख सकते हैं कि क्या चीज़ है क्या नहीं है, किस चीज़ की ज़रूरत है। हम औरतें ही मतलब पूरा घर चलाने का काम ना हमारे ज़िम्मे ही होता है। तो बस इनको जो है रख दिया जगह जगह पे। और अभी यहाँ पे सब्ज़ी डाल दी है, आलू परवल और टमाटर की सूखी सब्ज़ी ही बना रही हूँ, क्योंकि सुबह का ना काम वगैरह करने के बाद शाम को भी मैंने कुछ काम निपटाए जो है, तो इस वजह से थकान सी लग रही थी, कुछ और बनाने का मन नहीं कर रहा था। तो बस सिंपल सी सब्ज़ी यहाँ पे बना रही हूँ। और यहाँ पे ये जार में नमक वगैरह भी भर दे रही हूँ। तो काली मिर्च और नमक वो भी थोड़ा सा खाली हो गया था तो उसमें मैं क्या करती हूँ ना, ये सादा वाला नमक जो है ऊपर से डालती जाती हूँ। तो हर बार पीसती नहीं हूँ, मतलब एक बार पीस लेती हूँ तो करीब दो महीने तक आराम से चल जाता है। तो उसको भरा और उस वाले में, नमक वाले में फिर से नया पैकेट खोल के उसको भर दिया है। और यहाँ पे जो बर्तन वगैरह सिंक में है इनको धो ले रही हूँ। तो काम जल्दी जल्दी ख़त्म करते जा रही हूँ ना कि थोड़ा सा जल्दी फ्री हो जाऊँ तो <laughs> रेस्ट मिले, थोड़ा सा नींद भी पूरा होना ज़रूरी है। तो ये सब काम हुए रहेंगे ना तो रोटी बनाने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा कुछ काम नहीं करना पड़ेगा। तो ये सारा बर्तन धो लिया है मैंने। उसके बाद जो है आज मंदिर की सफाई नहीं हो पाई, पूरे घर की सफाई करने के चक्कर में मतलब टाइम ही नहीं मिला, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया। तो फिर मंदिर मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। दिया बत्ती तो वही तन्मय ही कर रहा है जब से मैं गई हूँ, तो मंदिर जो है कल साफ़ करूँगी। तो बर्तन वगैरह धो ले रही हूँ कि सुबह उठ के नहाने के बाद जो है सिर्फ मुझे मंदिर साफ़ करना रहेगा। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.